नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में बेस्ट फाइब स्मॉल कैप मिच्वल फंड इड्वेस्मेंट के बारे में बात करेंगें आज के समय में देखा जाए तो मिच्वल फंड्स के आपको कई प्रिकार की कैटिगरी देखने को मिल सकती हैं जिसमें आप अपनी रिस्क, कैपिशिटी और लक्ष को ध्यान में रखकर निवेश सुरू कर सकते हैं जैसे एक्विटी, डेट तथा हाइब्रिड जैसे कई स्कीम हैं जिसमें आप निवेश कर सकते हैं बहुत से निवेशक ऐसे हैं, जिनें लंबी अवधी में बहतर रिटन चाहिए होता है तो दोस्तों, अगर आपको भी लंबी अवधी में बहतर रिटन चाहिए तो आप स्मॉल कैप फंड का चुनाव कर सकते हैं इस फंड में आपको रिस्क तो उठानी पड़ती है परन्तु अगर इसमें आप लंबी अवधी के लिए निवेश करते हैं तो आपको भविश्य में बहतर रिटन मिल सकते हैं छोटी अवधी में यदि आप निवेश करते हैं तो यह आपके लिए रिस्की हो सकता है, क्योंकि इस फंड में निवेश आप लंबे अवदि के लिए ही करें, तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर अभी नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस टैनल पर आपको Finance, Insurance और Investment से Related ही वीडियोस देखने को मिलती हैं, तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम Best 5 Small Cap Funds के बारे में आज बात करेंगे, कि वो कौन से ऐसे Funds हैं, जिसमें अगर हम निवेश करते हैं, तो एक अच्छा खासा Return हमें Return मिल सकता है, तो दोस्तों ये पांचों Funds के बारे में बताने से पहले, मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि Small Cap Funds, ऐसे Funds होते हैं, जिसके अंदर Fund Manager ऐसी कंपनियों में निवेश करते हैं, जिनका Capital 5,000 करोड रूपे तक होते हैं, ताकि जो कंपनियों मार्केंड में अभी नई हैं, और भविश में उनका Growth बड़ी तेजी से हो, जिससे कि अगर आप ऐसी कंपनियों में अपना पैसा लगाते हैं, तो आपको एक अच्छा खासा Return मिल सके, लेकिन इसके अंदर रिस्क भी काफी जादा होती हैं, क्योंकि ये नए बिजनेस और नई कंपनियों को डूबने और उनका Business Growth फेल होने का भी डर रहता है, जिसमें निवी शक को अधिक जोखिम के साथ बहतर Return मिलेंगे, उसमें एक Return के साथ साथ आपको एक जोखिम भी रहता है, दोसों Small Cap Fund में Connt Small Cap Fund अच्छा Returns दे रहा है, मार्च 2023 तक पिछले तीन साल का Austin 71 प्रतिसत से अधिक का Return दिया है, अगर आपने तीन साल पहले इस फंड में 10,000 रुपे का निवेश करते हैं, तो आज इसकी वैलू लगबग 50,358 रुपे के आसपास होती, इस फंड में यदि आप एक मोस्त निवेश करना चाहते हैं, तो कम से कम आपको 5,000 रुपे का निवेश करना होगा, वहीं अदि आप इस फंड में SIP के जड़िये अपना निवेश करना चाहते हैं, तो मिनिमम एक हजार रुपे से आप इसमें निवेश कर सकते हैं, तो कांट स्मॉल कैफ फंड एक स्मॉल कैफ फंड हैं और इसके अच्छे खासे रिटन्स अभी तक दे रहा हैं, सेकंड निपॉन इंडिया स्मॉल कैफ फंड इस फंड में मार्च 2023 तक तीन साल के औस रिटन्स की अगर बात करें, तो लगबग 53% के आसफास इसका रिटन्स रहा हैं, अगर तीन साल पहले इस फंड में 10,000 रुपे का निवेश किया होता, तो आज इसकी वैलू लगबग 35,850 रुपे के आसफास होती, इसमें निवेश की बात करें, तो आप मिनिमम्म 5,000 रुपे एक मुस डाल सकते हैं, और वहीं अगर आप S.I.P. के माधियम से आप इसमें निवेश करना चाहते हैं, तो मिनिमम्म 5,000 रुपे मासी से आप S.I.P. स्टार्ट कर सकते हैं इस फंड में, थरड हैं, टाटा इसमाल कैप फंड, टाटा इसमाल कैप फंड एक बहतरीन मेचोल फंड है, और इस फंड में पिछले 3 सालों का रिटन जो है औसतन 46% का रहा है, और इससे अधिका भी रिटन इसने दिया है, अगर आपने इसमें 3 साल पहले 10,000 रुपे का यदि निविश्ट 3 साल के लिए किये होते, तो लगबग उसका आज वैलू 31,550 रुपे के आसफास होती, इस फंड में भी यदि आप एक मुस्त निविश्ट करना चाहते हैं, तो कम से कम 5,000 रुपे का निविश्ट आपको सुरुवाती तोर पे करना होगा, और अगर आप S.I.P. इस फंड का करना चाहते हैं, तो मिनिमम 500 रुपे मासिक से आप इसमें स्टार्ट कर सकते हैं, फूर्थ है, कैनरा रुबे स्माल कैप फंड, स्माल कैप कैटेगरी के इस फंड में पिछले तीन सालों में आसतन 48% से अधिका रिटन दिया है, अगर आपने इस फंड में तीन साल पहले 10,000 रुपे का निविश्ट के होते हैं, तो आज उसकी वैल्यू लगबग 32,700 रुपे के आसफास होती, इस फंड में आप मिनिमम निविश्ट 5,000 रुपे एक मुस्ड और 500 रुपे का एक S.I.V. स्टार्ट कर सकते हैं, दूसरों, पांच वो फंड है, SDFC स्माल कैप फंड, इस फंड में पिछले तीन सालों में हर साल आस्टन 45 परशंट से अधिका रिटन दिया है, अगर आपने इस फंड में तीन साल पहले 10,000 रुपे निविश्ट के होते, तो आज उसकी वैल्यू 30,250 रुपे के आसफास होती, इस फंड में आप मिनिममम 5,000 रुपे से निविश्ट कर सकते हैं, और अगर आप S.I.P. के जरिए इसमें निविश्ट करना चाहते हैं, तो मिनिमम 500 रुपे से आप S.I.P. इसके अंदर स्टार्ट कर सकते हैं, दोस्तों अभी इस वीडियो में आपको 5 ऐसे S.P.A.L.C. फंड के बारे में जानकारी दिये हैं, जिसमें आप निविश्ट कर सकते हैं, लेकिन इसके बाद दोस्तों जब भी आप इसमें निविश्ट करना चाहते हैं, तो ये जोकिम भरा निविश्ट होगा, तो आप जब भी निविश्ट करें, तो सू समझ कर और अपने लक्ष और रिस्क को ध्यान में रख कर ही निविश्ट करें, ताकि जब भी आप निविश्ट करें, तो कम से कम 3 सालों तक आप उसे continue रखें, क्योंकि अगर आप उसके पहले उसमें से withdraw करते हैं, तो हो सकता है कि आपको return तो कुछ न मिले, लेकिन आपको नुक्सान भी भरना पड़े, तो आप जब भी ऐसे fund में निविश्ट करें, तो कम से कम long term के हिसाब से plan करके निविश्ट करने स्टार्ट करें, 10 साल, 15 साल, जब आपको एक अच्छा खासा return ऐसे fund के अंदर आपको मिलेगा, तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी, आप उसे comment करके बताएं, साथ ही से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के शाथ में share करें, ताकि उन्हें भी ऐसे funds के बारे में चार्मकारी मिल सके, और आप लोगों ने अगर अभी भी चैनल को सबस्क्राइब ना किये हों, तो कर लें, क्योंकि इसके उबर आपको finance और insurance से related ही वीडियो मिलती हैं, ताकि जो भी next वीडियो अपलूड हो, उसका notification सबसे पहले आपके पास,